अब दोस्तों मुझे कुछ पोः लेने नर सरी से तो मैं नर सरी जाना है मुझे तो मैं आपको भुमाता हूँ नरसरी और जब नरसरी जाएंगे तो रास्ते में भी बहुत बहुत सारे हर्याली हैं, बहुत सारे फेड पौदे, तो वो भी मैं तुम्हें दिखाऊंगा, चलो चलते हैंने। के देखुने रास्थे पे कितनी हर्या ली है और कितने अच्छे हागे पौदे लगे हुए इस में बहुत फूल भी आए कर सा कि अभी मुझे आगे से यह कार जा रही है सी रास्थे से जाना है देख सकते हो आप जो कार जा रही है यह राइट टन कर रही है यही रास्ता है इदरी पर जाओं लिए देखो कितने अच्छे फूल लग रहे हैं यह आपको रास्ता दिखा रहा हूं नरसरी का तो यह रास्ते में पेढ़ है इसमें बहुत सारे आम लगें बिल्कुल पास पास लगें देख सकते हो बिल्कुल बिल्कुल पास पास लगें दिख रहा हूँ ठीक है यह रास्ता है यह देखो यहां पर भी बहुत सारे पेढ़ लगे हुए हैं हर्याली हर्याली दिख रही होगी आपको यहां पर देख सकते हो यहां पर यहां पर बहुत सारे यह फूल के पौदे ल नाम तो मुझे नहीं पता है कौन से फूल है लेकिन लगे हुए है यहां बाग की बाउंडरी है एक तरीके से देख सकते हो आप यह रास्ता है रास्ते में यह देखो पीले फूल का पेड़ है कितना समंदर लग रहा है तो हम नरसरी पे पहुंच चुके हैं और हम मैं आपको कि यह देखो अब पूरी नरसरी दिखाता हूं आपको तैंक हर तरीके के आपको पॉदहीं मिलेंगे पूल symbol के इन आब आ कि आपकी जो हैं जैसे अम्रुत के होगए हूं क्यों कि हो गये ऑग और बहुत टैप की बाड़ा यह मान की जलो के आपको हर तरीके के के हां पर को यां देख सकते हों हर तरीके के पौधे मिलें具ब्ध बहुत अच्छे यहां बहुत अच्छा लगता है मैं आपको दिखाता हूं इह देखो कितना अच्छा लग रहा है यहांहूंपर मुझे लगता मैं काफी पौधे लन्हें आता हूं एक हर तरीके के पौधे मैं आपको दिखाता हूं यह है कि यह बहुत सारे पौधे मुझे नाम तो इनके नहीं पता आप बस आप देखते रहो ठीक है आप देखते रहो मुझे इनके नाम आम तो ज्यादा किसी के नहीं पते हैं कि मुझे भी पूछना ही पड़ता है इनके नाम क क्मेटने अच्छे लगरें है है यह बहुत सुंदर लग रहे हैं मुझे तो बहुत हिचे लग रहा है मैं तो बल्कुल लाइव देख रहा हूं ठीक है कि आ लो कि तने चे लग रहे हैं यह आई हुए आपको पता हो ताप पैचानना कि कौन कौन से पौधे हैं ठीक हर तरीके के पौधे यह देखो यह देखो बढ़िया हैं बहुत सारे पौधे लगए अब वही बता रहा हूं अब देखते रहूं ठीक है बस मजे लोग इसका नाम बता है बस एक का यह लगा रखी है उपर इनने यह हरी हरी सी जाली लगा रखी है ताकि एकदम धूप डायरेक्ट ना आए क्योंकि उससे पौधे जो यह खराब हो जाते हैं कुछ पौधे हैसे होते हैं जो ज्यादा धूप सहह नहीं पाते हैं ठीक है उनको कम जो आप चलते हैं आए